mahi village recipe में आपका बहुत बहुत स्वागत है। I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आज हम लेके आए हैं बिल्कुल नया वीडियो और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं और हमें अभी तक सपोर्ट नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके ज़रूर बनिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हमने लिया है gajal. Gajal इसमें मार्केट में बहुत ज़्यादा आ रही है और सस्ती भी है और ठंडी का मौसम है, चटपटा कुछ खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो ये रेसिपी आपके लिए बहुत हेल्पफुल है और नाश्ते के लिए तो बहुत ही ज़्यादा। तो हमने डाला है एक चम्मच नमक। इससे क्या होगा कि gajal का जो मीठापन है वो कम होगा और साथ में ना gajal और जो हमारा आलू है ना वो फूटेगा नहीं। तो ये चीज़ आप कभी भी उबालते हैं ना कोई चीज़ तो उसमें नमक अगर आप डालते हैं तो ये चीज़ बहुत अच्छी है। फिर हमने हाई फ्लेम पे छोड़ा है पंद्रह मिनट के लिए इसको। सो गाइस, अगर आप चैनल पे नए हैं और अभी फैमिली का हिस्सा नहीं बने हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके ज़रूर भी बनिएगा, क्योंकि इसमें ना कुकिंग से रिलेटेड आपको नई नई वीडियो मिलती रहे। और फिर इस तरह हम आलू को जो छिकला है ना उसका भी निकाल लेंगे और साथ में जो gajal है ना उसका ये जो ऊपर का परत होता है ना, जो छिकला होता है ना, वो हमें बिल्कुल नहीं चाहिए रेसिपी में। इसको भी हम निकाल देंगे ताकि हमारा gajal है ना अच्छे से साफ़ हो जाए। तो इसको भी हम निकाल लेते हैं। और अभी तक आप किस सिटी से हैं और यहाँ तक वीडियो वॉच किया है तो सिटी का नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि मुझे आपकी कमेंट का इंतज़ार रहता है। तो हम इसको तब तक आलू को निकाल लेंगे जो छिकला वो होता है। ये रेसिपी ना चटपटी है तो बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आती है और बड़े लोगों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आती है, तो इसे आप ज़रूर बनाएं। इस तरह हमने देखा ना सारा आलू और जो gajal का ऊपर का छिकला है ना उसको हमने निकाल लिया है। और gajal हमें आप जानते हो ना बहुत सारी प्रोटीन देता है, तो gajal की ये रेसिपी बहुत अच्छी है। इसके बाद में हम इसे एक गिलास की मदद से या फिर मिक्सर जाल से, अगर थोड़ा सा ना काम थोड़ा हम जल्दी में करना चाहें ना तो एक मिक्सर जाल से इसका पेस्ट बनाएंगे, नहीं तो आप एक गिलास की मदद से बनाएं, मुझे लगता है सबसे बेस्ट है, क्योंकि इससे ना पेस्ट जो हम बनाएंगे ना वो थोड़ा सा गीला हो जाता है और गिलास से मुझे लगता है बहुत ज़्यादा परफेक्ट है, तो आप गिलास से ज़रूर बनाएं एक बार। फिर इसके बाद में हमने जो आलू का पेस्ट बनाया है उसको भी रख लेंगे और साथ में कुछ चीज़ें मिक्स करेंगे जो हमें बहुत ज़्यादा चटपटी और अच्छी लगने वाली हैं। फिर इसके बाद हमने कटी हुई मिर्च मिक्स किया है और आप इसके अकॉर्डिंग मिक्स कर सकते हैं। आप अगर रेड मिर्च खाते हैं ना तो वो मिक्स कीजिए। फिर उसके बाद हमने टेस्ट के अनुसार अपना नमक डाला है, जो आप अपने अकॉर्डिंग डालिए। फिर थोड़ा सा ना कटा हुआ धनिया, अगर आप प्याज पसंद करते हैं तो प्याज भी डालिए। और इसके बाद में हमने थोड़ा सा डाला है इसमें बेकिंग सोडा, जो बहुत अच्छा है। तो आप दोनों को मिक्स करके अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसको मैक्सिमम दस मिनट के लिए छोड़ देंगे रेस्ट के लिए, फिर इसका पेस्ट ना सही हो जाता है। फिर हम ना सरसों के तेल या रिफाइंड के तेल में इस तरह इसको तलेंगे और इस तरह आप इसको ना एक बार तल के खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अगर आपको लगता है कि थोड़ा बहुत आटा चिपचिपा है या फिर ऐसा है तो इसको रेस्ट पे ज़रूर छोड़िएगा। तो ये बहुत ही चटपटा और बहुत ही अच्छी भजिया बनती हैं, तो आप भी खाइए, बहुत अच्छा हेल्पफुल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। Thank for.